महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि कोविड की तीसरी लहर में बच्चों के ज्यादा संक्रमित होने की आशंका जताई जा रही है। भविष्य की चुनौती को देखते हुए डॉक्टरों को अभी से तैयारी में जुट जाना चाहिए। इसके लिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन पहल करे, मनपा पूरा सहयोग करेगी। कोविड की तीसरी लहर से निपटने के उपायों पर चर्चा के लिए nagpur मनपा और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के संयुक्त तत्वाधान में ऑनलाइन परिचर्चा आयोजित की गई। इसमें महापौर के अलावा सत्ता पक्ष नेता अविनाश ठाकरे, विरोधी पक्ष नेता तानाजी वनवे, स्वास्थ्य समिति सभापति संजय महाजन, अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के डॉक्टर संजय दत्तले, मनपा के डॉक्टर संजय चिलकर, डॉक्टर विजय जोशी, वरिष्ठ नगर सेवक डॉक्टर रविंद्र भोयर, आईएमए सदस्य doctor Manjusha Giri, doctor Prashant Nikhade, doctor Vijay Dhote, doctor Sandeep Anjankar, doctor Vinod Gandhi, doctor Pankaj Agarwal, doctor Raut आदि शामिल हुए। डॉक्टर संजय देवतले ने कहा कि कोविड की पहली लहर में 60 वर्ष तक के लोग सबसे ज्यादा प्रभावित हुए, दूसरी लहर में युवा संक्रमित हो रहे हैं, तीसरी लहर में बच्चों के संक्रमित होने का अंदेशा है। इस वजह से अभी से ही तैयार रहना होगा। डॉक्टर मंजूषा गिरी ने कहा कि छोटे बच्चों का आइसोलेशन बड़ी चुनौती होगा। डॉक्टर निखाड़े ने कहा कि कोविड के बाद होने वाली जटिलताओं से भी निपटना काफी चुनौतीपूर्ण हो गया है। अन्य चिकित्सकों ने भी राय रखी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BCN news, nagpur.